जैसा कि आपको पता है, समाजवादी पार्टी के नेता Suwami Prasad Maurya ने सपा से राष्ट्रीय महासचिव पद से इस्तीफा दे दिया है। इसकी जानकारी उन्होंने खुद अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के जरिए दी। उन्होंने पोस्ट के जरिए सपा मुखिया अखिलेश यादव और पार्टी के आधिकारिक सोशल मीडिया हैंडल को भी टैग किया। साथ ही Suwami Prasad Maurya ने इस्तीफा देने का भी कारण बताया, लंबा चौड़ा लेटर लिख के। अब इसके बाद दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, कल Suwami Prasad Maurya ने समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव पद से इस्तीफा दे दिया। इसके बाद एक अलग ही हलचल मच गई है मीडिया में। उसके बाद एक नेता है महादल के Keshav Dev Maurya, जिनका नाम आपने खूब सुना होगा। तो दोस्तों वो सबसे ज़्यादा खुश दिख रहे हैं, वो क्यों दिख रहे हैं वो भी आपको बताएंगे। उन्होंने अपने सोशल मीडिया एक्स पर दो पोस्ट किए, वो भी आपको बताते हैं। जैसा कि आपको पता होगा, जब Suwami Prasad Maurya समाजवादी पार्टी में आए थे तब Keshav Dev Maurya जो महादल के नेता हैं, उन्होंने सीधा सीधा कहा था कि जो Suwami Prasad Maurya हैं वो बीजेपी के एजेंट हैं। पर दोस्तों उस टाइम अखिलेश यादव की तरफ से भी और समाजवादी पार्टी की तरफ से भी दबाव बनाया गया था Keshav Dev Maurya पे कि आप Suwami Prasad Maurya पर कोई भी जवाब टिप्पणी नहीं करेंगे। अब इसके बाद दोस्तों कल Keshav Dev Maurya ने अपने एक्स पर क्या लिखा वो भी आपको बताते हैं। तो Keshav Dev Maurya अपने सोशल मीडिया एक्स पर लिखते हैं, महादल को नज़रअंदाज करके जिस Suwami Prasad Maurya को अखिलेश यादव जी ने अपने सर पर बिठाया, वही Suwami Prasad Maurya आरएसएस के इशारे पर लोकसभा चुनाव के ऐन मौके पर फालतू का बहाना बताकर समाजवादी पार्टी को चुनाव हराने का षड्यंत्र में जुट गए हैं। भाई एक और पोस्ट लिखते हैं जिसमें लिखते हैं, मैं Keshav Dev Maurya आदरणीय अखिलेश यादव जी का हित चिंतक था, हित चिंतक रहूंगा और हमेशा हित चिंतक बना रहूंगा। अब इसके बाद दोस्तों आपको बता दें, जो Suwami Prasad Maurya हैं, एक उनका अलग ही नज़र अंदाज दिख रहा है। माना जा रहा है, मीडिया वाले भी कह रहे हैं और तमाम नेता बोल रहे हैं कि Suwami Prasad Maurya हो सकता है अपने घर वापसी कर लें। घर वापसी का मतलब दोस्तों Suwami Prasad Maurya जिस पार्टी से पहले उन्होंने राजनीति शुरू की बसपा, उसमें जा सकते हैं। आपकी क्या राय है, अपना जवाब comment बॉक्स में जरूर दीजिए। क्या Suwami Prasad Maurya समाजवादी पार्टी छोड़ के बसपा में जा सकते हैं? इस पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। मिलते हैं आपसे फिर किसी नेक्स्ट जानकारी के साथ, तब तक के लिए आपसे भाइयों को नमस्कार।